Hello students, welcome my YouTube channel Extra Knowledge for Education. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इलेवेंथ क्लास की इंग्लिश बुक Hornbill का फर्स्ट चैप्टर है the Portrait of a Lady written by Khushwant Singh, जो एक जर्नलिस्ट थे, एक लीडर थे। उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में the Portrait of a Lady का जो एक अंश है उसका इसमें एक्सप्लेन किया है। जो ये चैप्टर है ये हम एक रिलेशन के बारे में बताता है, एक फ्रेंडशिप के बारे में बताता है जो कि राइटर और उसकी ग्रैंड मदर के बीच में थी। राइटर और उसकी ग्रैंड मदर बहुत अच्छे दोस्त थे। फिर धीरे धीरे समय के साथ ये शुरू हुई फ्रेंडशिप कैसे कम हो गई और बाद में समाप्त हो जाती है या टूट जाती है, इसका इसमें वर्णन किया गया है। Now read the lesson. My grandmother, like everybody's grandmother, was an old woman. मेरी दादी प्रत्येक की दादी की तरह एक बूढ़ी औरत थी। She had been old and wrinkled for the twenty years that I had known her. यानी बीस वर्ष से जब से मैंने उन्हें जाना, वह बूढ़ी और झुर्रियों वाली थी। People said that she had once been young and pretty and had even had a husband. लोगों ने कहा कि वह एक बार युवा और सुंदर थी और उसका एक पति भी था। But that was hard to believe. लेकिन ये विश्वास करना मुश्किल था। My grandmother's my grand sorry my grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. मेरे दादाजी की जो पोर्ट्रेट मीन्स पिक्चर या तस्वीर हैंग लटकी हुई थी, ओवर माने ऊपर, दी मेंटल पीस कहते हैं जो अंगीठी होती है, fire box, in the drawing room जो बैठक में थी। अर्थात मेरे दादाजी की तस्वीर ड्राइंग रूम में मेंटल पीस के ऊपर लटकी हुई थी। ही बोर एक बिग टर्बन, ही मीन्स वह, बोर मीन्स पहने हुए थे, ए बिग टर्बन एक बड़ी पगड़ी, एंड लूज फिटिंग क्लोथ्स और ढीले कपड़े।
His long white beard covered the best part of his chest. और उनकी सफ़ेद लंबी दाढ़ी कवर्ड मीन्स ढके हुए थी, best part of his chest यानी उनके सीने का अधिकांश भाग। And he looked at least a hundred years old. और उनकी जो आयु थी कम से कम सौ साल लगती थी। एटलीस्ट मीन्स कम से कम, ए हंड्रेड ईयर्स ओल्ड, एक सौ वर्ष लगती थी। He did not look the sort of person who would have a wife or children. यानी वे ऐसे नहीं लगते थे कि उनकी पत्नी या बच्चे होंगे, बल्कि ऐसे दिखते थे। She looked as if he could only have loads and loads of grandchildren. उनकी तस्वीर के चेहरे को देखकर ऐसा लगता था कि उनकी उम्र कम से कम सौ वर्ष होगी और उनके बीवी बच्चे ना होकर पोते पोतियाँ हों, grandchildren. As for my grandmother being young and pretty, और मेरी दादी युवा और सुंदर होने के कारण, मेरी दादी युवा और सुंदर होने के कारण विचार लगभग ये विद्रोह की बात थी। The thought was almost revolting. Revolting means विद्रोह करना या घिनौना, मतलब एक थॉट्स होना। She often told us of the games she used to play as a child. वह प्राय, ओफन मीन्स प्राय, टोल्ड अस हमें सुनाती थी, बताती थी गेम्स, उन खेलों के बारे में जो कि वो बचपन में खेला करती थी। यूज टू का प्रयोग जो है, जो पुरानी आदतें होती हैं उनके लिए प्रयोग किया जाता है। That seem.